डाहुल बेटक, वेरी गुदी इवनिंग, शिखा, बुदी इवनिंग बच्चा, परक, विशाखा, आलो, कुराहुल, नेहा, ठीक है, देवेश्वर, सौरभ पांडेश, शशांग वर्मा, सिधार्थ तिवारी, सिधार्थ तिवारी, मीज शिधार्थ भाईया, सिधार्थ सिधार्थ भी आपको लिंक मिलके आज फिर है, अरे वा, क्या बात है, सिधार्थ जो बीच में बने हुए, शगुफता, शगुफता, आकाश, आर्ती, रवी, हेलो बच्चों, गाइस, हेलो शगुफता, हेलो काजल, हेलो रवी, आर्ती, ठीक है, जी तू, तमाम बच्चे जो क्लास में आ रहे हैं, सबका स्वागत है, समय, ठीक है, बहुती शांदार चैप्टर लेकर आपके से बीच में आया हूँ, वो है गुफता अंपार, आपको अनकेडमी आपके ओपर, इस समय क्या पढ़ा रहे हैं, गुफता अंपार पढ़ाने जा रहे हैं, वो महान ठीक है, जागरती, हेलो बच्चों, हेलो अकाश, ठीक है, शाशांग, तमाम बच्चे जो समय क्लास में आ रहे हैं, सबका स्वागत है, रतनेश, अंकीता गर्ग, नर्गेस, ठीक है, गाईस, सबका स्वागत है, most welcome है, और बहुती शांदार चैप्टर होने वाला गाईस आ ठीक है, तो क्या बंध्र देख लेते हैं हम लोग, देखो, बच्चों, टॉपिक का नाम क्या है, टॉपिक का नाम है, गुप्त समराज, ये है आपके टॉपिक का नाम, ठीक है, तो दिक्कत आपको, भानू, रिया, जीतू, नमस्ति बेटा, अकाश, ठीक है, चलो, बात की जाए तो यहां पिर हमने दो थर्म इस्तमाल की हैं अगर बात की जाए तो यहां पर दो थर्म इस्तमाल की हैं कौन-कौन से गुप्त और सामराज है गुप्त और सामराज हमने दोбо erklारे सित्माल किये हैं कि के बैचांहुअ कि ये बात की जाया बच्जों तो गुप्त क्या है डानस्टी है एक वन्ज का नाम है शाओ अरूर्ण गुप्त गुट डानस्टी है आपको बहुत मज़ा आएगा आप सिफ सुनते रहो ठीक है क्योंकि इस स्लाइड में थोड़ी दिक्कत आ रही थी ठीक है याने इंद्र ठीक है बहुत सारे बच्चे जो आ रहे है सब कर मोस्ट विलकम है कईस क्लियर होगे आप लोगों को तो गुप्त क्या है बच्चों और राजे शही बात है अगर समराज वट को आप ब्रेक कर दोगे तो दो वड़ अपने आप पिल जाएंगे एक मिले का सम एक मिले का राजे अर्थात सम राजे इसका मतलब होता है बच्चों कि एक ऐसा राजे एक ऐसा राजे जिसने क्या किया हो जिसने आस पास के तमाम चोटे मोटे अन राजों को अपने में मिला लिया हो या फिर अपने में समलित कर लिया हो बात क्लेर हो रही है कैसा राज इसने क्या किया और जिसने आस पास के तमाम छोटे मोटे राजों को अपने मिला लिया हो या फिर समलित कर लिया तो क्या बूलेंगे सब को अपने में स सामराज्य कहलाया, समझ में आ गया बच्छों आप लोगों को, और अगर ये काम कौन करेंगे, अगर ये काम मौरे बंच के लोग करेंगे, तो क्या कहलाएगा, मौरे सामराज्य, अगर ये काम कहते है कि मुगल करेंगे, तो क्या कहलाएगा, मुगल सामराज्य, अगर ये काम किया तो गुप्त बंश के लोगों ने तो क्या कहला या गुप्त समराज कहला या समझ में बच्छों आगे आप लोगों तो विकास विश्वा शैली ठीक है और फातिमा ठीक है शशांग जितने बच्छे क्लास में आरे सब का स्वागत है बच्छों से में टॉपिक हमारा जो चला है जो टॉपिक चला है वो चला है गुप्त समराज चला है और गुप्त समराज क्या होता है वो हमने डिस्कस कर दिया है गुप्त समराज क्या होता है इसे वर का मीनिंग क्या होता है अगर गुप्त समराज की बात की जाए बच्छों तो कहते हैं कि गुप्त समराज की खुप्त के बाद में जो अगला शासक बना है उसका नाम है गटोटकच उसका नाम क्या है? GATOTKACH. क्या नाम है बचों? GATOTKACH. जैके बड़ा ही controversial नाम फसता GATOTKACH. एक्जामिल नहीं यह कभी नहीं पूछेगा की GATOTKACH कौन है? यह जरूर पूछेगा कि GATOTKACH का संबंद किस सामराज से है? कई पर पूछा गया प्रशन है कि बचों की बताओ कि GATOT गटोतकच के बाद में जो सबसे इंपॉर्टन डूलर अब रदी भी बैठा इसके बाद में कि इतिहासकार लिखते हैं इतिहासकार लिखते हैं कि उगुप्त वन्शक का वास्तविक संस्थापक है प्रशांद बेटा गुड़ इवनिंग हशता बेटा गुड़ इवनिंग ठीक है बच्छों स्वागत है आप लोगों का ठीक है कहते हैं बच्छों की इतिहासार लिखते हैं कि जो चंद्रगुप्त प्रथा में चंद्रगुप्त फर्स्ट है वो गुप्त समराच का वास्तविक संस्थापक है अब यहां पर एक समझने वाली लाइन यह आपके सामने यह आती है कि अगर जब हमने श्रीगुप्त लिखा तो कहा कि यह क्या है यह गुप्त वन्ष का संस्थापक है सभी बात है लेकिन जब हमने चंद्रगुप्त फर्स लिखा तो कहा यह गुप्त समराच का वास्तविक संस्थापक है दोनों में काफी अंतर है एक को बोला सं सबस्थापक और एक को बोला वाशिक सबस्थापक बोनों में क्या अंतर होता है तिव्यांक बेटा नमस्टे नमस्थे बेडा गुरीव्निंग ठीके अब संस्थापक में और वाशिक संस्थापक मच्छों अंतर क्या हो Ace można मतलब बत्चों होताए एक एक ऐसा विक्ति जिसने के वन नीव रखी हो, जिसने नीव रखा, नीव रखे छोड़ दिया हो, जैसे श्रीगुप्त ने क्या किया, तब गुप्त समराज की नीव रखी हो, नीव रखने के बाद छोड़ दिया, लेकिन जो विक्ति उस नीव के ओपर पूरी की पूरी इमा रहते हैं और द­वण्श का वास्तविक संस्थापक जो काम श्रिक्फट न ही कर पाया उसकााम विभाट पूरा yapt नंहें किया ता चंद्रगुप्ट फस॥ं न है के वल का संस्थापक है ऑ चन्द्रगुप्त प्रथम क्या है वास्थी संस्थापक है तो 3 प्रस्था आप क्लियर हो गए है पाहला प्रश्थ्ट एक पूच्ण जीए पूचह preço कि गुप्ägप समराज का संस्था जैसे है यह समझ मा गया यह चोटे-चोटे questions हैं, इतना फसाते हैं, आपको की दिक्कत होती है, लेकिन अब आपको दिक्कत एक बुंद रही होगी, अब discuss करते हैं किसके ओपर हम discuss करेंगे चंद गुप्त 1 के ओपर, ठीक है, अब चंद गुप्त 1 की बात की जाए, ठीक है, अगर आप चंद गुप्त 1 की बात करो, ठीक है, तो चंद गुप्त 1 ने क्या किया था, अपने नाम पर, इसके वंच का नाम क्या है, गुप्त, इसने अपने वंच के नाम पर एक कैलेंडर जारी किया था, इसने क्या किया था, इसने अपने वंच के नाम पर एक कैलेंडर जारी किया, इसको बोलते है सबस्क्राइब तरह के लोब इसको याद रख सकैं और इसके खांदान की लोगो们 जब भी आप पूछोगी कि जवाब आएगा सर जवाब आएगा पीटा популяр समव Zumवत अलग है विक्रम समवत अलग है शक समवत अलग है इ나ही समवत अलग पढ़एंगे अभी केवल एक्जामपल दे रहेते और वो किस खांदान का था, ताकि लोग इसको याद रह सकें, और इसके खांदान के लोगों को याद रख सकें, और यह जारी कब हुआता प्यारे बच्छों, यह जारी हुआ था 319 AD में, अब बच्छों, यह AD क्या होता है? बच्चो एडी क्या होता है एडी की बात करें बच्चो तो एडी का मतलब होता है एडी का मतलब होता है एडी का मतलब होता है इसका हिंदी मतलब होता है बच्चो इसा मसी के जनम से यह इसा मसी हो गए ना इसा मसी बैटा आफटर डेथ नहीं होता है इसा मसी के जनम से समझ मारा है इसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस और यहां से जो घंतिया हुई वो मिशर एसेंडिंग ओर्डर में हुई है समझ मारा गया आपको ठीक है चलो आगे चलते हैं तो आतिका, लता, ठीक है, बच्चों clear होगे आप लोगों को, सारे बच्चे clear होगे चो क्लास में समय है कि चंदरगुपत फर्स में क्या किया है और क्यों जारी किया है ताकि लोग इसको इसको इक हांदान को लोगों को याद रख सकें यह काफी important बात होती क्योंकि यह वो तरीके होते हैं ताकि लोगों की दिमाग में खुद को बना कर रखा जा सके यह कोई communication का साधन नहीं हो जमाने में, आप जिस जमाने में जी रहे हो, वहाँ पे WhatsApp नहीं है, Facebook नहीं है, Instagram नहीं है आपको लोगों के मन में च्छाने के लिए ऐसे कुछ ना कुछ बातें लगानी पड़ेंगी ताकि लोग आपको हमेशा याद रख सकें अब चंद्रगुप्त फर्स के साथ एक दिक्कत क्या आ रही है, कि इसका खांदान है, वो खांदान कौन सा है, देखिए तो आधान रहा देखिएगा, चंद्रगुप्त फर्स के नाम में क्या लिखा हुआ है, गुप्त, चीक है, पन्ना पलटते हैं, फिर यहां पर क्या लिखा हुआ था, यहां पर भी गुप्त लिखा हुआ था, यहां पर भी क्या लिखा था, गुप्त लिखा हुआ था, यह तीन-तीन जगा गुप्त लिखा हुआ है, यह क्या चक्कर है, आप जानते हो कि जो गुप्त लोग होते हैं, गुप्त मतलब गुप्ता, अगरवार जैसवाल, टेक्रिवाड, बर्णवाल, चीक है, जितने भी गुप्त लोग होते हैं, वो सब कौन होते हैं, वो वैश होते हैं, हमारे आप जानते हो कि हमारे आप चार वण है, ब्राह्मन, शत्रिये, वैश और शूद्र, सही बात है, ब्राह्मन, शत्रिये, वैश और शूद् इसकाली बेटा टाइप ऑप प्लिसिटी जो उसम्मठ जारी किया था वो टाइप ऑप प्लिसिटी था जाकि लोग उसको याद रह सकते हैं आप अब देखो यहां पे दिक्कत क्या हो रही चंद्रकुट फर्स्ट के साथ इचंद्रकुत फर्स्ट ницуहां वो अपनी जास से कौन है वो अपनी जास से कौन है बच्चो वैश्य है क्योंकि गुप्त लोग कौन होते बच्चों गुप्त लोग वैश्य होते हैं और आप जानते हो कि हमारे समाज में चार वण हैं कौन-कौन से ब्राह्मण, फिर शत्रिय, फिर वैश और फिर शुद्र, कोई दिकत ब्राह्मण, शत्रिय, वैश, शुद्र अब होता क्या है, हमारे याद 2000 साल पहले, आज की बात ही कर रहे हैं, आज से 2000 साल पहले, 2000 साल पहले, 5000 साल पहले, मतलब प्राचीन काल में हमारे नियम बनाता कि आपका जनम जिस्वन में होगा, आपको वही काम करना होगा, For example, अगर आप ब्रहमण परिवार में जन्मे हो तो पढ़ोगे और पढ़ाओगे, शत्री परिवार में जन्मे हो तो रक्षा करोगे और शासन करोगे, वैशे परिवार में जन्मे हो तो पादन करोगे और वैपार करोगे, और शूद्र परिवार में जन्मे हो तो दूसरों क जहां पर दिक्कत किया आती है कि जो यहां पर ...... Tutaj लोが .. जो वाईशग होते हैं ? कि इसक में के पास में है ? शत्रियों के पास में है, पेटा सुरवी, गुड इबनिंग, गुड इबनिंग बच्चा, गुड इबनिंग, clear हो क्या बच्चों आप लोगों को, तो अप निम्हें काम काता है, यो शंद्रगुट 1 है वह अपनी जाज सेख वैश है, और वैशब काम होता है, ये पांदन कर तो और वैपार करो, लेकिन काम क्या कर रहा है, ये काम कर रहा है, शत्रियों वाला शासन कर रहा है, और अगर ये शासन कर रहा है, तो क्या सुसाइटी से बात को एकसेप्ट करेगी, क्या सुसाइटी से बात को एकसेप्ट करेगी, कि तुम एक वैश्य होने के बाब, जूत तुम एक शत्यों वाला काम करो, जवाब है नहीं, सर कभी एक्सेप्ट नहीं करेगी, तो साइटी बोलेगी, कि अगर तुम एक वैश हो, तुम केवल वैपार कर सकते हो, और तुम केवल उत्पादन कर सकते हो, तुम शासन नहीं कर सकते हो, और इसी का परणाम था, इसी का प विरोध क्यों हो रहा है इसका अब क्या होता है अब कहते हैं कि चंद फिर्स्ट का विरोध होने लगा तो चंद कुछ फिर्स्ट को लगा क्या किया जाया बड़ी मुश्कित से गद्धी पाईए बच्चों सिद्धार बेटा नमस्ते ठीक है फिलियर हो गया बच्चों आप मिली है उस घृष्टी को छोड कैसे दे गृश्टी एक दिन का खेल नहीं होती है गृष्टी बड़ी मुश्मaphor से मिलती है घृष्टी तो न छोड सकते हैं हम अब क्या किया जाए ठेक है किमाश्यू बेटा गुड इवनिंग ठेक है अब क्या किया जाए अब सोचता है कि किसी तरीके से अगर शत्रियों के साथ कोई करीबी संबंद स्थापित कर लिया जाए तो हमारा काम चल सकता है बास समझ मारी है कि अगर शत्रियों के साथ कोई करीबी संबंद स्थापित कर लिया जाए तो काम चल सकता है और करीबी संबंद होता है वैवाहिक संबंद, अगर किसी प्रकार से अगर किसी प्रसिद शत्री कुल के साथ में अपना वैवाहिक संबंद स्थापित कर लें, तो समाज जमानित हमको मिल सकती है, तो पता करा कि सबसे प्रसिद शत्री कुल कौन सा है, तो पता चला उस जमान कियेगा हिंदन स्टान की हिंदन स्थान कि सबसे कि इसमें रिपीट करना पड़ि बीटा मैंने इसे वितना बता है कि कि किस प्रकार गद्ध्य को बचान तो सोचता है कि अगर शत्रियों के साथ ये भाईक संबंध स्थापित करने शुर्भी, तो असमाय से में हम को मानिता मिल सकती है, और इसी का परणाम था कि चंद कपतों फरस्थ ने पता कराए कि हिंदुस्तान की सबसे प्रस्थ चत्री डानेस्टी कौन सी है, तो वो लिच्वी है, तो इसने क्या किया, अब देखिए, जिस समाज में लोग अपने वण के बाहर काम नहीं कर सकते, अगर उस समाज में कोई शत्री परिवार की बिटिया, अगर शत्री परिवार की लड़की बिहा रही है, तो इसका मतलब या तो वो बंदा शत्री होगा, या तो ब्रहम्मन होगा, वो नीचे नहीं शादी कर सकता, क्योंकि ध्यान रखिएगा, कि उप्राचीन काल में नियंग था कि बीटिया की शादी होगी, या तो बराबरीम होगी, या तो उपर होगी, नीचे नहीं होगी, समझ मा गया, तो कहता है, चंगुत पस्ट कहता है, कि अगर लिश्यों ने शत्रियों का इस्तमाल कर केस ने क्या किया, अपनी को मानिता दिलवाई, कि अगर मेरी पत्नी शत्री है, अगर वो लोग मुझे विवाकरवार एपनी बीटी की, इसका मतलब मैं भी क्या हूँ, मैं भी एक शत्री परिवार सम्बंदित हूँ, तो अपनी सत्ता को बचाने क लिए अपनी सत्ता को बचाने के लिए इसने क्या किया था सत्ता को बचाने के लिए इसने वैभाईक संबंदों का सारा लिया था अब एक बात हमको यह संजमिनी आती है हमको यह बात संजमिनी यह नहीं आती है कि चलो ठीक है चलो ठीक है अच्छी बात है कि अच्छी बात है लोगों सही बात बोली विकास ने, क्योंकि चंगुत फर्स्ट को क्या चाहिए था, नाम चाहिए था, और लिट्मियू को क्या चाहिए था, पैसा चाहिए था, क्योंकि चंगुत फर्स्ट के पास पैसा बहुत सारा है, लेकिन नाम नहीं है, उसको नाम के जरूत है, और कॉमेंट करके बताइए यहां तक लियर हुआ आप लोगों को और बच्चों यह सारे कोशन बनते हैं और इसी पे आपके इसी पे आपके सारे कोशन सागे बनेंगे यह वह बैग्राउंड है जहां से आपको पुरा पढ़ना है पुरा आपका पुरा इंडिस्ट्री पुरा प होते हैं भारत का सुनकाल के एकते हैं बेटा मॉनिका मॉनिका हेलो बेटा मॉनिका कैसी हो आप तेक है मॉनिका करदा में इसे में डिसकस करें बेटा गुप्तम पैर डिसकस कर रहे हैं और बहुत ही शांदार स्टोरी आपके मिस कर दिये बहुत ही शांदार स्टोरी है चल अब देखो यहां पर बड़ा contribution line में बोलने जा रहा हूं तो पुड़ा सा ध्यान सुनिएगा आपको बहुत aesthetic बात बोलने जा रहा हूं देखी गुप्त काल क्या भारता स्वनकाल है सुनकाल में नियम था कि भाई जिस वन में आपका जनम होगा वही काम करना होगा उसी सुनकाल का उसी गुप्त काल का गुप्त काल जो कि सुनकाल है उसका वास्तिविक संस्थापक उसका वास्तिविक संस्थापक क्या कर रहा है अपने वन से बहार जाकर अपने वन से बहार तकर क्या कर रहा है शादी कर रहा है सिंपल सी बात क्या कर रहा है यह इंटर इंटर कास्ट मैरेज कर रहा है कर रहा है कि नहीं कर रहा है ठीक है हमारे खांदान में हम अगरवाल है तो हमारी बीटे के शादी अगरवाल हो बहीं होगी गुपता में होगी ठीक है हम मिश्रा है तुम मिश्रा शुकला में जाएंगे पांडी में जाएंगे ये जो सोच है ना ये सोच जो है ऑपता कहां तक रहती है हमेशा से ये जो रूड़ी बादी महा सिख्ता है, ब dunno ई कहां तक रहती है, केवल Middle Class तक रहती है हाँ बेटा मैं भी अ het क्रविच आजक्र आएतोह में पक्रवाद हु उससे मतलम नहीं है मेरा ठीख है आप अग्रवाल है हम गर्ग है टीख है गुपता है, مشरा है, शुक्ना है, हमारे लिए इस समय क्या है इस हमारे सिर्थे दोचीजे हैं, आप मेरे स्टूडेंट हो gaan और दूसरी बात आप एक इनसान हो मैंने पूरे अध्यान में सीखा इस बात को कि आप मेरे student हो और दूसरी बात आप किसे इंसान हो हम आपको इंसान की दिस्टिकों से देखते हैं यह बात मेरे पुरे इतिहास के अध्यन में और पढ़ाने में रही है चालो अब क्या होता बच्चो कि यह जो मान सिकता है ना बच्चा अंकिता क्लियर रहूरी बच्चो आ यंशान के भी बच्च्च कंपनी बताओ सभी बात है कि नहीं है सभी बात है इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है कि जो आपकी नियम है जो आपके बच्छों नियम है वो क्या होते हैं आपकी स्थितिके गौर्डिंग चेंज हो जाते हैं ठीक है हाँ भाई मैं त्यारी करना हूँ ठीक है चालो वेकल सही बात है बच्चों पूरा concept clear हुआ मेरा देखो आज भी देख लो जितनी अमीर लोग है ठीक है आज भी आप देख लो ठीक है बैटा ऐसा जोगी जोगी ऐसा नहीं है ठीक है ऐसा वेकल भी नहीं है बच्चों यहाँ कोसेप्ट पूरा क्लेएर हो गया, हम आगे चलते हैं कि आज भी अपर ट्रास में बहत बाट कॉमन बात है एक उतकर बच्चों स्वागत है आप लोगों कुमार देवी का कोई भाई नहीं था जब कुमार देवी का कोई भाई नहीं था जब कोई ब्रदर नहीं था तो कहते हैं कि इसके पिता के जब मौत हो गई कुमार देवी की तो लिच्वी को जो राजपाट था को चंदगुत फरस्ट के हाथ में आ गया लेकिन चंदगुत फ चैतर सेацन करो। तो जंत, आप को बlog करेगी और जंत आप को सपोट करेगी। McK पत्म थी पत्मे जेए लिएहना मे हिखना जाओ कि, लिए जान में जाओ करो रहे मुझा हो आगर हमाने पत्मीन है, असा hanad दूर है में क करने लिए। ऐसा ह preaching की है।। उरा ना और इस बात की जनकारी कहा से मिलती है, इस बात की जनकारी मिलती है हमको राजा रानी प्रकार के सिक्कों से, बेकों सही बात है पैलल रूल कर रहे थे, जोगी-जोगी क्या कर रहे थे, वो पैलल ही मूव कर रहे थे, ठीक है पैलल शासन कर रहे थे, बोलता है कि चंद्गुट फर्स ने एक सिक्का जारी किया है जिसमें एक तरफ क्या बना है बच्चा एक तरफ वाजा बना हुआ है और एक तरफ क्या बनी है रानी इसको बोलते हैं राजा रानी प्रकार का सिक्का क्या बोलते हैं बच्चो राजा रानी प्रकार का सिक्का ही जारी किस ने किया था चंद्रगुप्त फर्स्ट ने बच्चो पुरा concept क्लियर हुआ मेरा आप लोगों को चालो तो यह था पुरा चंद्रगुप्त फर्स्ट यह वह चंद्रगुप्त फर्स्ट है जहां से धेर सारे कॉश्चन बनते हैं और आप आप exam में पूछेगा और directly आपको जवाब देना होगा ठीक है अब देखिए अब गाईस जो लोग on academy के माधियम से आये हैं तो आप के through में तक आया हो, class कर रहा हो राहुल कर रहे बेटा राहुल यूजर और कोई है हाँ बेटा जोगी-जोगी सोनम तो गाइस आप लोग जो साक्षी मांशू जितने लोग क्लास कर रहे हो अन अक्याडमी की तुरू क्या मज़ा आ रहा है आप लोग को गाइस आप लोग क्लास इंजॉई कर रहे हो चिक है बेलकुल यूजर इक चीज इतना अच्छे से पढ़ा है कि आपको दुबारा पढ़ने के ज़रोती नहीं पढ़ेगी सिंगल टाइम, सिंगल टाइम दूसी बात पढ़ने के ज़रूती नहीं पढ़ेगी, अब बच्छो क्या होता है, अब देखो क्या होता है, अब ये होता है कि चंदकुप्त फरस्ट ने क्या किया, चंदकुप्त फरस्ट ने शादी की थी कुमार देवी से, जब कुमार देव से चंध्रगुप्ट के नाम में एक चीज लिखी हुई है वह क्या लिखी हुई है बच्चों गुप्त यहां पर सीम क 你ंदिशन आ गए बच्चों तो कहें ते谁 के साथ ृषण económ दोगों नेvation्ट को बोला कि तुम भई क्या हो तुम यक वैश्य हो तुम एक वैशे परिवार की हो तुम अगर वैशे परिवार की हो तुम अगर वैशे परिवार की हो तो तुम शासन नहीं कर सकते तुम केवल वैपार कर सकते हो और उत्पादन कर सकते हो तुम शासन नहीं कर सकते हो तो अब क्या किया जाए अब कहते हैं कि समद्रकुप तो बड़ा परशान हो गया, कि लोग बड़ा विरोध कर रहे थे, तो समद्रकुप तो लगा कि अगर पिता जी की तरह हम भी शादी कर रहें लिच्वियों के साथ में तो वहारा काम चल जाएगा, लेकिन जब समद्रकुप ने शादी का प्लान बनाया, तब उसको याद आया कि इसकी जो मदर है कुमार देवी, इसकी जो मदर है कुमार देवी वो कौन है, वो तो लिच्वी है, सही बात है, इसकी जो मदर है कुमार देवी कौन है वो लिच्वी है, सही बात है, विकुल सही बोले विकास और रवी, कि इसकी जो मदर है इसका मतलब ननीहाल से तो यह लिच्वी है, तो समाजय मानिता मिल जाएगी, इसलिए कहा कि क्या हूँ, इसने बोला कि मैं लिच्वी दोहित्र हूँ, मैं क्या हूँ बच्चों, मैं लिच्वी दोहित्र हूँ, दोहित्र का मतलब क्या होता है, बेटी का बेटा, अर्थात्र का नाती, simple सा कहता है और मैं था क got के वमें दुच्वियों के नाती हूं, तो में अधिकार है कि वद्धार्व को श्रान सुपने सा विश है किुए कि अब कोशिश प्रशन क्या बनता है प्रशन सिंपल से बनताहे बचा सिंसां बनता है कि लिचवी 9-3 उपादी किसम्राइटकिन गज़ Thai पूरा concept clear हुऊ आप लोगों को कि लिच्वी दोहेतर की उपादी चून ली है और उसकी पीछे बैग्डाउंड्स क्या-क्या रहे पेटा राम चंदरपाल स्वागत है बेटा आपका उसके में डिसकस कर रहे हैं बच्चों क्या डिसकस कर रहे हैं हम लोग समुद्धकृत के बारे में बहुत सारी है जैसे कि समुद्धकृत के बारे में बात करनें तो समुद्धकृत के पढ़ायता मैंने आपको जब इस वर्ड को ब्रेक करोंके तो कितने वर्ड मिलेंगे दो वर्ड्स सम और राजे, सही बात है कि एक ऐसा राज इसने क्या किया और जिसने आसपास के तमाम छोटे मोटे राजों को अपने में मिला लिया हो या फिर समलित कर लिया, तो क्या बोलेंगे सब को अपने में समलित कर रहे वाणा राज अर्थात साम राजे वाद का मतलब क्या होता है विचार धारा जैसे आप जानते होगे पूंजी वाद, सुनाए कभी आपने पूंजी वाद, ठीक है? वाद का मतलब क्या होता है विचार धारा जैसे की समाजवाद, पूंजी वाद, माक्सवाद, आतंगवाद, बात का मतलब होता है विचार धारा, इसके इंगिश में बोलते है आईस्टी, इंगिश में बोलते है आईस्टी, जैसे कैप्टलिस्ट, शोशिलिस्ट, आपको IST word या वाद word लिखा मिल जाया, इसको मतलब होता है महासिक्ता, तो अपने राज को अपने राज का विस्तार करने वाली महासिक्ता रखने वाला कौन समराथ समुद्रुकृत, समझ मा आगया, clear हो गया आप लोगों को, चलो, समुद्रुकृत तो क्या चाहता है, समु है, अभी मा आ रहे है, थोड़ा सा आप इसको समझो, क्योंकि जल्दी बाजी मत करो, रामचंद्रु, बहुत मजा आने वाला है कि, यह थी इस conceptual आई कहां से, जो होता क्या है, होता क्या है, कि समुद्रुकृत की बात करने है, समुद्रुकृत एक समराथ इशा सक है, इसी क अपर प्लेट्यू है, पठार है, पहाड़ है, और जो सीमा के अंत में पढ़ने वाले प्रदेश हैं, इसका मतलब भारत के अलग-अलग हिस्सों की जो इस्तिती है, वो अलग-अलग है, इसे लिए पूरे भारत पर एक जैसी पॉलसी एप्लाई होई नहीं सकती है, इसी का असर था कि समुद्रुगुप्त ने भारत के अलग-अलग हिस्तों को जीतने के लिए अलग-अलग प्रकार की पॉलिसी अपनाई क्याने का मतलब है जहां पर जैसी पॉलिसी फिट बैट सकती थी उसमें वहां वैसी पॉलिसी अपनाने की कोशिश की और इसी का पढ़नाम था इसी का पढ़नाम था कि समुद्रुगुप्त को बोलते हैं बच्चों समुद्रुगुप्त को बोलते हैं बच्चों अनोखा सामराजवादी क्या बोलते हैं बच्चों अनोखा सामराजवादी चीक है इसने अनोखे तरीके से अपने पूरे अंपैर का इसने पूरे अंप तरीके से कहते हैं कि एक और शासक है वो शासक यहां का नहीं बलकि वो शासक है फ्रांस का शासक कहां का बच्चों वो शासक रहने वाला क्या नाम था नैपोलियन के बारे में कहते हैं कि नैपोलियन ने क्या किया था पूरे यूरो कुरान दिया था गैस आवाज आरी मेरी गैस आवाज आरी मेरी तो कहते हैं कि फ्रांस की बात कर रहे थे हां फ्रांस की बात कर रहे थे तो कहते हैं कि बच्चों क्या कहते हां का मा तो प्रांस की बात करें तो कहते हैं कि फ्रांस में क्या होता है बचों फ्रांस में क्या होता है कि 18 शिदाब्दी के आसपास अब वो कौन था देखते हैं देखिए ये है बृत्ब tease ठीक ये है बृति Coordinator के उपर पढ़ता है बृतिस इस इंडिया और ऐकर व् प्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी और सब फॉर्मेशन कब हुआ था सब फॉर्मेशन हुआ था फिप्टी नाइटी नाइन में और जब कंपनी बन गई तो कंपनी को फर्मान मिला 1600 में कि आप अनिश्यत काल के लिए लंबे समय के लिए भारत के साथ वेपार कर सकते हो उसी का पढ़ना में कंपनी जो है वो भारत में आ जाती है कंपनी जब भारत में आती है तो आने के बाद भारत वेपार करती है वेपार करने के बाद इनको लगता कि अगर वेपार पर ना होगा शुरुवात की भी हसेशिप करने की लेकिन शुरुवात में फेल हुए जब फेल हो गए तो उनको लगा कि पॉसिबल नहीं है लेकिन उसी बीच में मुगल बाक्षा कमजोर पड़े उसी का परणाम था कि कंपड़ी ने क्या किया हिंदुस्तान पर बनाई पर के बाद में हिंदुस्तान पर कब्जा कर लिया जब कंपनी हिंदुस्तान के उपर कब्जा कर रही थी तो कहते हैं कि कंपनी को इस बात की जानकारी मिले कि यार अगर हिंदुस्तान के उपर नंबे समय तक शासन करना है तो हमें भारत का इतिहास को जानना होगा सभी बात ह हैं अगर वेक्ति कुछ कमजोरियां होती हैं अगर कञ्जोरी वाले मुद्य पो ठालेंगे तो च्ब हो जाता है और है मैं क्यों सवाज साफ आ रही हैं तेटाइट किया था कि इस्टोरियस ने क्या किया बटाइम नेट श्टो नहीं नेट बहुत फास्ट है मेरा इसपर बहुत बच्चे आ गए है शिर्वाद में क्या था शिर्वाद में केवल प्रवार्त में किवल अनक अटवी पे हजार बच्चे थे आज कितने हैं एक लाग से प्लस है तो कैये मिनिमम आपड़ा है और ये एक लाग से ये एक कैटिकरी की बात कर रहा हूं मैं केवल एक category की बात कर रहा हूं ठीक है और ऐसी कई सारी category में लाखो बच्चे हमारे याग क्या कर रहे हैं निक आडमी के उपर पढ़ने हैं उसका असर क्या होता है कि आप के उपर जाता दिक्कते हो रही है और आपको किसी बीगजाम की त्यारी करनी हो और आपको किसी बी करनी हो रहा है चलना है 2017 सा चलना है 2017 से पढ़ना हो एक से शानदा टिचर रहे मैं की त्यारी करनी हो पीसस तारी करनी हो आप यहां पर जॉइन कर सकती हो और अगर मुझसे पढ़ना हो तुसנदे तिरो और आपकोु भणाना है कि लोगों को जानकारी नहीं थिता इसाइन कई सके ताकि सधकों जोड़ सकें and है लया चोब हो meaning अधीया तभी क्या लिखो पड़े या इंडिया तभी क्या होगा लिखो तब ही बढ़ेगा इंडिया, ठीक है। पढ़ाने की मात्य हैं, क्या यह एक रूप सोटे हैंगा ही है। शुआ किया चांगालते बारे किसी यह आही? इन्होंने समध्रकुत के बारे पढ़ना शुरू किया तो देखा कि समध्रकुत के चाहर करने के तरीका और नेपोलियन के कार करने के तरीके में कापया इसी बात को देखते हुए कहते हैं कि अंग्जिजों ने क्या बोला कि समुद्रकुप्त क्या है ये भारत का नेपोलियन है ये क्या है नेपोलियन ऑफ इंडिया अब यहां पे थोड़ा सा ध्यान कियेगा एक बात समझाने वाला हो लिएम स्मित के निशार है विलियम स्मित कहता है कि क्या है ये भारत का नेपोलियन नेपोलियो आफ इंडिया अब अच्छे बात समझोगो ये उल्टा कंपरेजन क्यों हो रहा है देखो एक बात ध्यानकना हम जिस चीज़ को देखे हुए होते हैं हम comparison उसी से करते हैं for example for example बीदी की बात करें हम जैसे हमने चांद को देखा है चांद को देखा है थीक है तो क्या कहते हैं कि वेक्リु期 चांद जैसे सुंदर है वड़की। बोलते हैं जा तो खुश्ववुदार है क्यों मोलते हैं वेक्मराइओ लुटे लुटते हैं रखाक डिया करते हैं और अंग्रेजुँने जो पढ़ाई की थी अंग्रेजुन जो देखा था वो नेपोलियन को देखा था इसे कि वह तुमना किसे करेंगे नेपोलियन से करेंगे भारत का नैपोलियन है जब जब वो पढ़ेंगे कालीधास भी इसाली है, तो वो अैपने अपने लोगों से करते थे भारत की लोगों की इसलिए नाम क्या भारत का नेपोलियन असानिक concept clear हुआ आप लोगों पहली बार कि ये चीज़ आई कहां से है क्योंकि मन में बहुत आता होगा कि ये नेपोलियन सर्बाद में हुआ था समझ को पहले हुआ था ये उल्टा comparison क्यों होता है तो उसकी पीछे हमारा जो मेहात पूर्ण तर्क है वो ये है धूक करने पोलियन था आज बढके अनुका समराजवादि है बेर कुल सऴी बात है λो सबसे अब कहाते हैं कि लसी नेंस टारीफ होनी चाहिए और राजा की तारीफ पार्ता कौन है। अगर सिद्स कारी करता है ऻख़ यह पोक नहीं होthon पर बैटा, totally topic चल ला है, बीच में चल ला है, थोड़ा 사ि patients राखना, वह समझ मुंझा हाईगा क्विए हमने सारा concept clear कर दिया है एंलोग का, इधेकर सारा concept clear है उदेकर सेक्ष़ क्लिए है तो कहते हैं तरबारी कभी की बात करते हैं एक बात कर रहा था कि समद्धुप्त के बारे मैं कहा रहा था कि समद्धुप्त की थी सारी उप्रभ्धिया रही हैं हाँ मैं समझ गया था बेटा आपका नाम देखकर कि आप फर्स टाइंड प्लास में आप आए हो ठीक है अब इतनी सारी उप्रभ्धिया रही हैं तो उसकी तारीफ भी होनी चाहिए और एक राजा की तारीफ करता कौन है एक राजा की तारीफ करता है उसका दरबार में रहने वाला कवी क्योंकि दरबार के रहने वाली कवी को पता है कि जितना चनी की जाड़ा पर चड़ाएंगे तर्याग प्रियाग प्रशस्ती अभी लेक में तुर्याग प्र। तर्शंसा की है। कि एक पथर की गयी है। दिख शाबर की गई है प्रशंसा, क्या बोलेंगे प्रयात प्रस्स्ति अभीलेग बोलेंगे क्या पंखा खोल सकते नहीं हैं क्योंकि आवास में दिक्कत हो जाती गलsomething में दिक्कत होती है पंखा बंध करते हैं तो पसियां निकाल आता है o ac own कर सकते नहीं है क्योंकि भीमार हो जाएंगे तो बड़ा ड़ैल्यमा वाला बात और कर देता हूं देखिए अगर प्रियाग प्रिशस्ति बिलेक की बात की जाए तो प्रियाग प्रिशस्ति बिलेक बहुत बड़ा बिलेक है देखिए होता क्या है ये बहुत बड़ा पत्थर का तुकड़ा है ये बहुत बड़ा क्या है पत्थर का तुकड़ा है और कह चेहते हैं कि बढ़े से प्रिषशथिय के ओपर किवर समम्ध रुपत के बारे में लखा नहीं हुआ है। से बिले कुछ रध्यान से देखो तो कहते हैं कि बहुत बड़ा पत्थर का तुकड़ा है ठीक है एक रॉक इडिक्ट है कहते हैं कि रॉक इडिक्ट पर क्या होता है कि यहां के उपर यहां के उपर एक यहां पर एक यहां पर एक यहां पर एक यहां पर इस बड़े से पत्थ ग्राफ है जो फर्स वर भब अब पहागे इसमें क्या मिलता है सम्राथ अशोगąd शोगं आप princes शौक का महान शोग का कहते है सम्राथ तो समंधरुकुत की प्रियाथ प्रश्रेस्थेविल्यक से मिलती है। सेकंड पैरा में समराथ समुद्रुकुत के मरतिमघ दो, समराथ Sümanошम Д्मर्ठ, समुद्रुकुत के महारे में। थर्ड पैरा में अबसाम always जहांगीर ने भी इस पर बातों को लिखवाया था और फूर्थ बैरा में महरानी विक्तोरिया महरानी विक्तोरिया के बारे में भी जनकारी मिलती है तो अलग-अलग समय में अलग-अलग समय में राजाओं ने अपनी बातों को इस पत्थर के उपर लिखवाया है, काफी बड़ा, काफी precious पत्थर है, और ये कहां रखा हुआ है, ये रखा हुआ है, आज भी इलाबाद के किले में, इलाबाद किले में रखा हुआ है, शायद ये वहां से हटा लिया गया है, लेकिन अभी काफी लंबे समय तक इलाबाद क के लिए मैं रखा हुवा था ठीक है और बाद में उसको हटा लिया गया है ठीक है यहां तक ही बात ही काफी इंपोर्टेंट थी अब जो आज हमने पढ़ा है उसको आपने को रिविजन कर लेते हैं ठीक है हाँ सिंपल सी बात है हाँ वह कॲशल बात विकास उसकी बेटी का नाम जीवक है जीवक की जानकारी मलती यह ऐसे विलिक से तोमापन करते हैं ठीक है पाहला कॉशन क्या है खीजिए बगवान चीक है पेला कोशन ही ये कि गुप्त समराज के संस्थापक कौन है तो जवाब क्या दो के सार सर्षिग्छ है उसके बाद में गटोब्त के संबंद के संस्थापक कौन है तो वह कौन है चंतगप्त फरस्थ है चिका आगे चलते हैं अगला प्रस्थण है प्रश्ण एक में रुकिए गाई, अपने आप हो रहा है, ठीक है, समध को उतने कौन से उपादी लिए बच्चों, लिट्वी दोहित क्यों पादी लिए है, ठीक है, दोहित का मतलब होता है, बेटी का बेटा अर्थातनाती होता है, इसने खुतो क्या बोला, अनो का समराजवादी बोल तुलना किस से करते हैं, निपोलियन से करते हैं, और उसके तारीफ किसने की है, तारीफ की है, इसी के दरबारी कवी, इसी के दरबारी कवी, किसने की है, हरिशेर ने कहा भाग गया इवने आप, तो किएगा, इससे तारीफ दरबारी कवी, हरिशेर ने तारीफ की है, ठीक ह चलिए और प्रयाग प्रस्चास ही भी लिएक प्र तारीफ की एठीक है चलो इठा अभी जोशी class over हो गया है ठीक है अभी बेटर class over हो गया है और यहीद पर class हमापन हो चुका है ठीक है अब हम discuss करेंगे हम नेक्स टाइम में कुछ ने डिसकस करेंगे रामगब्त के बारे में और चंद्रग॥ती के बारे में वो सब डिसकस करेंगे डिसकता शुली तो मुरे पुरा अलग है पूरा अलग है बच्चों एक बात यह बताए कि जो जो लोग एक मुर्खी एक क्लास वर अभी नहीं हुआ है अब जो जो लोग अनकाडमी के थ्रूँ आए हैं जो लोग पेट पैसे च्वाइन कर चुके हैं उनको बता दो कि मेरा कोर्स चल ला है बेटा अभी जोशी पूरा क्लास कया उगया बेटा बाव पूरा क्लास हो गया हम पिछले एक घंटे से पढ़ा रहे हैं ठीक है एक घंटे से पढ़ा रहे हैं यह ताम पुरा ठीक है, जो लो क्लास में अकेडमी की थुरू आए है, कौन आए है उच्छी अमेरे क्लास के लिए, पिछ है, उंको बता धिया जाए कि एट थार्टी से लेकर 930, एट थार्टी से लेकर 930 PM पर चल लाइ है, हमारी quality की class quality चल रही है तुसाथ रही साथ history चलेगी और फिर जोग्रर्फी चलेगी यह मैं पूरा discuss करूँँगा और अभी चल नहीं है video Yeah चल लाई है आपकी history class modern history जिसमें हम governor general of India जिसमें governor general of Bengal और प्लस इंडिया को discuss कर रहे हैं ठीक है येस अंकिता ये सब जितने courses चल लाए मेरे Monday to Sunday ये एक है paid इस classes चलते हैं बच्चे केता चलते हैं Monday to Sunday कोई break नहीं है ठीक है समरन पाठक ये चलेगी November में geography चलेगी November में November में स्टार्ट हो रही है अभी history पॉलिटी खतम होगी उसके बाद में में subscription charges में रहते हैं अंकिता रहता है मेरा 900 रुपीज पर मंत रहता है अंकिता 900 रुपीज पर मंत रहता है ठीक है श्वरी रहता है ठीक है चालिए यह रुशन रहता है बच्चा एक मंत का पर मंत की फीज है पर मंत की फीज है 900 रुपीज ठीक है और बाती आप मुझे message कर सकते हैं मैं आप पूरा फिंद्धा दोंगा ठीक है जिसको भी an academy join करना हो आप मुझे message कर सकते हो और क्या कि कोई भी course खरीदना हो आप course खरीज सकते हो ठीक है और कुछ भी खरीदना हो आप मुझे contact करो मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कैसे कैसे आपको करना है कैसे पढ़ना है क्योंकि पढ़ लीजे अल्टिमेटी पढ़ रहें आपको उमीद है पढ़ लीजे कमफीस में और अच्छा सा selection लेजे ठीक है चलिए भाई कल मिलते हैं आपको तब तक लिए guys शुक्रिया thank you किसी का कोई प्रश्न हो किसी कोई doubt हो तो मुझे सकता है मैं बैठा हूं पास मिनिट किसे कुछ doubt पूछना तो पूछ कीजे बाखी गाइस class ओवर है इसे कुछ पूछना है नहीं पूछना है पकब चालो थांक्यू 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 राहुल राहुल बैटक वेरी गूद इवनिंग शिखा बूद इवनिंग बच्चा परक